Hello students, welcome to our YouTube channel UTUG education, myself Aman. तो देखिए आज की इस वीडियो में आपकी जो बुक है composite mathematics for class seven, इसका Chapter 1 है, उसका Chapter Assessment आपने करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियोस के अंदर अपने जो exercise one A to one E complete कर चुके हैं, मेंटल मैथ्स के क्वेश्चन भी कर चुके हैं, एमसीक्यूज़ एंड हॉट्स के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने अभी तक वो चीज़ नहीं देखी है तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियोस देख सकते हैं। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक भी करें और इस वीडियो को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी थोड़ी हेल्प मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter assessment of your chapter 1 composite mathematics. Question number 1 देखिए, कॉन्सेप्ट रिव्यू है ये आपका, फिल इन द ब्लैंक्स। अब Chapter Assessment से मतलब क्या है? इससे मतलब ये है कि आपने इस चैप्टर के अंदर सीखा क्या, आप उसकी एप्लीकेशन कैसे कर सकते हैं, तो वही आपको बताना है। तो चलिए उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हमने पढ़ी थी उसका भी बारे में भी पढ़ेंगे हम, इन क्वेश्चन को भी पढ़ेंगे कैसे करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 1, eight plus minus four. अब यहाँ पर देखिए प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो सिंपली ये क्या हो जाएगा एट माइनस फोर। अब फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा, हम यहाँ पर लिख लेते हैं x is equal to seven. अब देखिए प्लस का एट है, माइनस का फोर है, जब भी साइन डिफरेंट होते हैं हम इसका क्या निकालते हैं, डिफरेंस। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, four minus x is equal to seven. अब यहाँ पर हमें बतानी है इस फिल इन द ब्लैंक्स की वैल्यू। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, minus x is equal to seven minus four, क्योंकि देखिए प्लस का फोर उधर जाके क्या हो गया, माइनस का। तो यहाँ पर आपके पास माइनस एक्स आ गया थ्री। अब यहाँ पर देखिए आपको माइनस एक्स की वैल्यू नहीं बतानी थी, आपको बतानी थी वैल्यू एक्स की, क्योंकि माइनस तो इसके फिल इन द ब्लैंक्स के बाहर पड़ा है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे both of the sides by minus. तो यहाँ से एक्स आ गया आपके पास माइनस थ्री। तो आपका आंसर क्या हो गया, माइनस थ्री। तो मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा हमने कैसे किया। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी पढ़ी थी, मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन और सब्ट्रैक्शन, वो वाली यहाँ पर लगेगी। देखिए यहाँ पर सब्ट्रैक्शन है, A into B minus A into B. तो यहाँ पर देखिए क्या होती थी, sorry A into B minus A into C. तो इसे हम कैसे लिख देते थे, fifty eight minus thirty four minus sixty five and minus fifty eight. अब ये आपको सोल्व करना, आगे अपने सोल्व करते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए minus thirty four and minus sixty five, ये क्या हो जाएगा, माइनस का ninety nine and minus fifty eight को हम देखिए कंसिडर क्या कर सकते हैं कि वन उसके मल्टीप्लाई में है। अगेन यहाँ पर हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे, A into B minus A into C. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, fifty eight इंटू नाइन्टी नाइन तो है माइनस का और माइनस का अंदर क्या बचेगा वन, तो fifty eight into minus hundred, तो माइनस हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पर आपका आंसर क्या हो जाएगा minus five thousand eight hundred. ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपको सिर्फ प्रॉपर्टीज़ जो है ये मैं आपको जो एक्सरसाइज वन डी इसके जो स्टार्टिंग के अंदर मैं इसका बिल्कुल ब्रीफ में आपको बता चुका हूँ कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कौन सी होती है, क्लोजर कौन सी होती है, एसोसिएटिविटी क्या होती है और कम्यूटेटिविटी क्या होती है, उस सब के बारे में मैं ढंग से बता चुका हूँ। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें जिससे कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question number three, when dividend and divisor are of opposite sign the quotient has a sign. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस। अब ये कैसे आएगा? अब अपोजिट साइंस का मतलब एक साइन प्लस का हो और एक साइन माइनस का हो। तो देखिए अगर अपने बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अगर कोई प्लस की टर्म है, मान लीजिए फाइव है डिवाइड बाय माइनस टू है, तो भी इसका जो क्वोशेंट आएगा वो क्या आएगा, माइनस में आएगा। वहीं अगर मैं माइनस फाइव को डिवाइड करूँगा टू से तो भी आपका आंसर क्या आएगा, माइनस आएगा। ठीक है, अब यहाँ पर ये क्या बोलना चाह रहा है, अपोजिट साइन। अब यहाँ पर ये प्लस का है और ये माइनस का, अपोजिट साइन हो गए, ये माइनस का और ये प्लस का क्या हो गए, अपोजिट साइन हो गए, तो आपका यहाँ पर आंसर क्या आ गया, माइनस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर अब आपको ध्यान रखना है क्या, बोर्ड मास का। ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है एडिशन सब्ट्रैक्शन करते समय। तो यहाँ पर देखिए बोर्ड मास के अकॉर्डिंग आपका डिवाइड पहले होता है और सब्ट्रैक्शन या एडिशन बाद में होता है। तो पहले डिवाइड करेंगे तो 18 divide by minus eighteen plus 63 divide by minus seven. तो 18 से ही जाएगा माइनस वन टाइम्स, यहाँ पे तो आ गया माइनस वन, सेवन से ही जाएगा नाइन टाइम्स, माइनस लगा हुआ है तो प्लस माइनस नाइन। तो देखिए minus one minus nine is equal to minus ten is your answer. यहाँ पर आपका आंसर क्या आ गया, माइनस का टेन हो गया। नेक्स्ट देखिए students question number five, the sign of the product of twenty one negative integers. अब यहाँ पर देखिए वही कॉन्सेप्ट हो रहा है पावर्स वाला। अब यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ इवन नंबर्स, देखिए अगर मैं दो नेगेटिव इंटीजर्स मान लीजिए minus one into minus one है, ये क्या हो गए, इवन हो गए। ठीक है, तो मल्टीप्लाई करूंगा तो आपका माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा। वहीं पर ये ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन क्या है, एक ओड नंबर है, तो आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, माइनस का आएगा। इंटू फाइव पॉजिटिव इंटीजर। अब पॉजिटिव इंटीजर्स को चाहे फाइव को मल्टीप्लाई करो, चाहे सिक्स को करो, चाहे ओड करो, चाहे इवन करो, तो आपका आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। लेकिन इन दोनों का जब हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस इंटू प्लस, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, नेगेटिव। तो यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव। ठीक है, the sign of the product of 21 negative integers and 5 positive integer is negative. Next देखिए students question number 2, true and false आपको बताने हैं, तो चलिए बताते हैं। The sum of two negative integer is less than either of the addends. True. कैसे? अगर मैं बात करूं माइनस टू और माइनस वन, इनका अगर मैं सम कर दूंगा तो आपका आंसर क्या आएगा, माइनस थ्री, जो कि क्या होता है देखिए माइनस टू के लेफ्ट में होता है। नंबर लाइन में जब आप देखेंगे तो माइनस टू क्या होता है, सॉरी माइनस थ्री क्या होता है, माइनस टू के लेफ्ट में होता है। It means minus three is less than minus two और minus three is less than also less than minus one. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्या बोल रहा है, इन दोनों को ऐड करने पर जो नंबर आता है वो दोनों एडेंट्स के क्या होता है, छोटा होता है। Next, the multiplicative identity of a integer is minus one, false. क्या होती है, वन होती है। ठीक है, उसके बाद for any integer a divide by a is minus one, ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स। यहाँ पर भी आंसर क्या आएगा, वन आएगा। The product of two number with opposite sign is always negative, हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा, ट्रू। देखिए अगर एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव होगा तो आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। अगर एक नेगेटिव और दूसरा पॉजिटिव तो भी आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। जब भी दो नंबर्स, दो इंटीजर जिनका क्या हो, साइन अपोजिट हो, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। नेक्स्ट देखिए, the difference of two numbers with opposite sign is always negative, ये क्या है, फॉल्स है। अगर इसका डिफरेंस देखें, देखिए सिक्स माइनस टू कर दें, ये दोनों डिफरेंट नंबर्स हैं, सिक्स माइनस टू करने पर ये आपका आंसर पॉजिटिव आ गया, तो ये आपकी स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स एमसीक्यूज हैं। अब इस एमसीक्यूज को भी आपको सोल्व तो करना ही पड़ेगा। तो देखिए, in a quiz team A scored 40 minus ten and zero, team B scored 10 0 and minus forty in three successive rounds, which team scored more. अब इनका एडिशन कर देते हैं सिंपली। टीम ए के लिए अगर अपने बात करें तो देखिए 40 plus minus ten plus zero, तो 40 minus ten is equal to 30। तो टीम ए का स्कोर क्या हो गया, 30। अब अपने बात करें टीम बी की, तो यहाँ पर देखिए 10 plus zero plus minus forty, तो यहाँ पर देखिए 10 माइनस फोर्टी करने पर आपका आंसर क्या आ गया, माइनस थर्टी। तो कौन सी टीम ने ज़्यादा स्कोर किया, टीम ए ने, क्योंकि पॉजिटिव नंबर आपका क्या होता है, बड़ा होता है। नेक्स्ट देखिए question number 4, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको दिमाग लगाने की जरूरत है। आपको कहीं पर भी आप यहाँ पर बैठ के मल्टीप्लाई करते रहेंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रही है जीरो, जीरो मल्टीप्लाई में है तो आपका आंसर क्या हो गया, जीरो, ऑप्शन सी। आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट देखिए question number five, an elevator descends into a mine shaft at the rate of six metre per minute. एक एलिवेटर है, देखिए मान लीजिए कुछ ऐसा एलिवेटर है, वो जो नीचे की तरफ किस स्पीड से जाता है, सिक्स मीटर पर मिनट, मतलब पर मिनट के अंदर सिक्स मिनट, सिक्स मीटर नीचे जाता है। It descent start from ten metre above the ground level. देखिए मान लीजिए ये ग्राउंड लेवल है, यहाँ से ये टेन मीटर पे ये स्टार्ट हुआ और इसको कहाँ तक जाना है, माइनस थ्री फिफ्टी तक। तो टोटल जो डिस्टेंस है उसको कवर कितनी करनी है, थ्री सिक्सटी। ठीक है, ये जो टेन मीटर्स है इसको भी तो नीचे जाना पड़ेगा, यहाँ से भी तो नीचे जाना पड़ेगा उसको। और उसके बाद देखिए अगर ये हर मिनट के अंदर सिक्स मीटर अगर ये ट्रेवल करता है, नीचे की तरफ जाता है, तो डिवाइड कर देंगे हम सिक्स से। ठीक है, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास सिक्सटी मिनट्स। ठीक है, अब ऑप्शन में देखेंगे ten minute, twenty minute, one hour and forty five minute. यहाँ पर सिक्सटी मिनट तो है ही नहीं। अब आपको पता है sixty minute is equal to one hour, तो option C is your correct answer. Next देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब यहाँ पर आपका खेल आ रहा है सारा पावर्स वाला, वो जो मैं आपको बता चुका हूँ। कोई भी नंबर पे अगर आपकी नेगेटिव नंबर है और पावर ओड है तो आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। नेगेटिव नंबर है और पावर इवन है तो आपका आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव। तो यहाँ पर देखिए नेगेटिव माइनस वन है, इसकी पावर देखिए क्या है, टू हंड्रेड सेवनटीन, ओड नंबर है, तो ओड नंबर है तो ये तो आपका क्या आ गया, नेगेटिव। अगेन माइनस फोर की पावर क्या है, इलेवन है, ओड नंबर है, ये भी क्या आ गया आपका, नेगेटिव। अगेन माइनस थ्री है, इसकी पावर भी क्या है, ओड है, तो ये भी क्या आ गया, नेगेटिव। मतलब minus into minus into minus, ये करने पर देखिए क्या होता है, जब हम मल्टीप्लाई करते हैं माइनस इंटू माइनस तो ये हो जाता है प्लस, प्लस इंटू माइनस करने पर आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। मतलब option A is your correct answer. ठीक है, तो ये मैं छोटा सा नोट दे देता हूँ। कोई भी नंबर है माइनस वन है, अगर इसकी पावर ओड होगी तो आपका आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव। माइनस वन की पावर इवन होगी तो आपका, सॉरी यहाँ पर आपका नेगेटिव आएगा, और इवन होगी तो पावर का आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। नेक्स्ट देखिए students question number seven, Aastha multiplied two numbers and got minus four as a product. मतलब दो नंबर थे, मल्टीप्लाई करने पर इसका प्रोडक्ट जो आंसर क्या आ गया, माइनस फोर आ गया।
Then subtracted the second number from the first and got the answer as a as a five, the two numbers are. अब यहाँ पर देखिए अगर ये एमसीक्यूज नहीं होता तो इसे हम एक्स वाई मान के इसको क्या करते करते, लेकिन यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन गिवन है तो हम हिट एंड ट्रायल करते हैं। अब देखिए अगर मैं टू इंटू थ्री करता हूँ तो क्या ये फोर आता है? नहीं, माइनस सिक्स आएगा। फाइव इंटू वन करने पर फाइव आएगा। दो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो गए। अब बचे वन और minus four and minus one and four. अब यहाँ पर देखिए वन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करने पर माइनस फोर आ रहा है, माइनस वन को फोर से मल्टीप्लाई करने पर भी माइनस फोर आ रहा है। अब ये जो सेकंड स्टेटमेंट है, subtracted the second number from the first and got the answer five, मतलब जो सेकंड नंबर है वो फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट किया। फर्स्ट क्या था आपका, देखिए अगर अपने बी की बात करें, one minus minus four, minus into minus करने पर हो गया प्लस, तो वन प्लस फोर हो गया आपका फाइव, फाइव आ गया, मतलब ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। अपने सी भी चेक कर लेते हैं, देखिए माइनस वन माइनस फोर, ठीक है, तो minus one and minus four ये आ गया आपका माइनस का फाइव, लेकिन यहाँ पर आपका आंसर क्या आ रहा था, फाइव आ रहा था, तो option B is your correct answer. देखिए अगर ये क्वेश्चन क्या होता, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन होता तो हम इसे एक्स और वाई मान के एक इक्वेशन बनाते और उसे सॉल्व कर देते, लेकिन यहाँ पर एमसीक्यू था तो हमने हिट एंड ट्रायल से आपका जो आंसर है वो फाइंड आउट कर लिया। नेक्स्ट देखिए students, the product of three integers is minus six hundred. मान लीजिए वो इंटीजर्स क्या थे, एक्स वाई एंड जेड। अब प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, यही कुछ बनेगा। उसके बाद देखिए two of them are fifteen and ten, find the third one. मान लीजिए जो एक्स है वो आपको क्या गिवन है, माइनस फिफ्टीन, जो वाई है वो आपको गिवन है टेन। पुट कर देते हैं, minus fifteen into ten into z is equal to minus six hundred. अब आपको जेड फाइंड करना है तो यहाँ से देखिए फिफ्टीन इंटू टेन करने पर माइनस वन फिफ्टी हो गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, फिफ्टीन फोर जा क्या होता है, सिक्सटी होता है, तो यहाँ से आपके पास जेड आ गया four. The third integer is four is your answer. Next देखिए students question number nine, find the value. अब यहाँ पर आपको वैल्यू फाइंड करने से पहले वही आपको याद किसको करना है, बोर्ड मास को, ठीक है, बोर्ड मास को याद करना है। तो सबसे पहले बोर्ड मास के अकॉर्डिंग ब्रैकेट, तो ब्रैकेट करते हैं, minus ten and minus ten हो गया माइनस का ट्वेंटी, डिवाइड बाय, तो यहाँ पर देखिए माइनस टेन, इस माइनस टेन को माइनस टेन से करेंगे तो ये आ गया माइनस का ट्वेंटी। अगेन ये minus twenty as it is पड़ा है, माइनस इंटू माइनस हो गया plus, minus ten plus twenty, again minus twenty divided by, इसे ऐड करने पर ये आपका आ गया प्लस का टेन। अब यहाँ पर देखिए माइनस ट्वेंटी में जब आप टेन का डिवाइड करेंगे तो जीरो से जीरो कैंसिल, आपका आंसर क्या आ गया माइनस टू।
नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टेन। अब यहाँ पर आपको इन्हें क्या करना है, अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में। अब असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने से पहले हमें इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए। तो देखिए इसकी वैल्यू देखिए माइनस नाइन में जब आप डिवाइड करेंगे, देखो minus nine divide by three, तो ये आपका क्या आ जाएगा, माइनस का three. Minus four plus six, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, देखिए माइनस फोर प्लस सिक्स, ये आपके पास आ गया प्लस का टू। नेक्स्ट देखिए माइ टू इंटू माइनस फोर, देखिए क्या है आपका टू इंटू माइनस फोर, आपका आंसर आ गया माइनस का एट। अगेन वन इंटू, अब ये आपको एब्सोल्यूट वैल्यू गिवन है, minus seven and minus three minus ten, absolute value क्या हो जाएगी टेन। नेक्स्ट माइनस फाइव, अब यहाँ पर आपको वही बोडमास, तो यहाँ पर देखो three into two six, minus five minus six, आपके पास आंसर आ गया माइनस का इलेवन। अब ये आपका हो गया क्लियर कि सबसे छोटा क्या है माइनस इलेवन, उससे बड़ा माइनस एट, उससे बड़ा माइनस थ्री, उससे बड़ा टू और उससे बड़ा टेन। अब ये तो हो गया आपका असेंडिंग ऑर्डर। अब इसी आपको जो फॉर्म्स हैं, अब देखिए माइनस इलेवन वाली वैल्यू किसकी थी, minus five minus three into two, इस इक्वेशन की थी। नेक्स्ट माइनस एट किसकी थी, इसकी टू इंटू माइनस फोर की। नेक्स्ट माइनस थ्री किसकी थी, minus nine divide by three की। नेक्स्ट टू किसकी थी, माइनस फोर प्लस सिक्स की। एंड टेन किसकी थी, one into minus seven minus three. अब ये आपका क्या हो गया, असेंडिंग ऑर्डर हो गया, बढ़ता हुआ क्रम। असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़ा। नेक्स्ट देखिए students question number eleven, add the additive inverse of, मतलब ये जो टर्म है इसका जो एडिटिव इनवर्स है इसके प्रोडक्ट में आपको ऐड करना है। तो चलिए पहले इसे सोल्व कर देते हैं। तो माइनस ट्वेल्व प्लस सिक्सटीन, अब यहाँ पर देखिए ऑफ है, अगेन बोर्ड मास, बोर्ड मास को आपको नहीं भूलना। तो बोर्ड मास के अकॉर्डिंग सबसे पहले ब्रैकेट देन ऑफ, तो यहाँ पर आपको ऑफ सोल्व करना है सबसे पहले। तो minus forty two divide by three का ऑफ थ्री इंटू सेवन, ये आपका हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है। Minus twelve plus sixteen minus, जब फोर्टी टू में आप ट्वेंटी वन का डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस टू। अब ये माइनस की टर्म ऐड कर दीजिए, minus twelve and minus two, ये हो गया माइनस का फोर्टीन प्लस सिक्सटीन और फाइनली आपका आंसर आ गया टू। अब आंसर आपका टू आ गया, तो एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, एडिटिव इनवर्स हो जाएगा माइनस टू, क्योंकि जब वो नंबर जिसे ऐड करने पर आपका क्या आ जाए एडिटिव आइडेंटिटी क्या आ जाए जीरो, तो यहाँ पर आपका एक तो आ गया कि एडिटिव इनवर्स आपका यहाँ पर क्या है माइनस टू है। ठीक है, अब अपने बात करते हैं इसके प्रोडक्ट की, तो minus two into minus three into minus four, तो minus two into minus three ये हो गया माइनस का सिक्स, सॉरी प्लस का six into minus four, again minus into plus करने पर आपका आ गया माइनस का ट्वेंटी फोर। अब ये जो एडिटिव इनवर्स है इसमें ऐड करना है तो minus twenty four plus minus two plus into minus minus, तो यहाँ पर आ गया माइनस का twenty six is your answer. तो स्टूडेंट्स ये आपका जो है Chapter Assessment है Chapter 1 का, ये कंप्लीट हो चुका है। इस वीडियो में अगर आपको कोई भी डाउट रहे तो आप comment box में लिखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.